तो हेलो फ्रेंड्स, तो आपका स्वागत है TrickerAmit यूट्यूब चैनल पर। तो आज की ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा play store का लॉक आप कैसे खोल सकते हो। देखो play store में यहाँ पे प्राइवेसी लॉक लगा हुआ है, देख सकते हो लिख के आ रहा है यूज प्राइवेसी पासवर्ड, और यहाँ पे इसमें जो है वो प्राइवेसी लॉक लगा हुआ है। अब यहाँ पे हमें इसका प्राइवेसी पासवर्ड लॉक मुझे पता नहीं है और अभी ही हमें इसे खोलना है। तो ये वीडियो को आप ध्यान से देखना। अभी के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि प्राइवेसी लॉक को कैसे आप खोल सकते हो। इस वीडियो में मैं जो है वो गाइस यहाँ पे play store का प्राइवेसी पासवर्ड को फॉरगेट करके आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा वॉच करना, थोड़ा भी वीडियो मत छोड़ना, वरना आपको भी समझ में नहीं आएगा। अगर आपका प्राइवेसी में लॉक लगा हुआ है किसी भी तरह का play store एप्लीकेशन पे या फिर कोई और एप्लीकेशन पे, तो भी आप खोल सकते हो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको जिस एप्लीकेशन पे लगा हुआ है प्राइवेसी लॉक, उसे आपको ओपन करना होगा। मेरा play store पर लगा हुआ है तो हम play store को ओपन करते हैं। अब इसे यहाँ पे फॉरगेट करने के लिए यहाँ पे चाहे तो आप जो है वो लॉक खोलने के लिए अपना फिंगरप्रिंट को यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका फिंगरप्रिंट का ऑप्शन नहीं दे रहा है तो यहाँ पे प्राइवेसी पासवर्ड जो है वो आपको इस तरह से दिखा रहा होगा और बोल रहा होगा कि इंटर प्राइवेसी पासवर्ड। तो यहाँ पे पासवर्ड नहीं पता है तो यहाँ पे फॉरगेट के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है रीसेट फ्रॉम सिक्योरिटी क्वेश्चन। तो यहाँ पे रीसेट फ्रॉम सिक्योरिटी क्वेश्चन का जो ऑप्शन है इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया है enter the answer to the question below former teacher name. अब ये फॉर्मर टीचर नेम यहाँ पे आपको डालना ही पड़ेगा, उसके बाद ही आपका जो है वो प्राइवेसी पासवर्ड फॉरगेट होगा। तो देखो जब भी आप यहाँ पे पासवर्ड डाले होगे तो आपने एक जो है वो टीचर नेम जरूर डाला होगा। जैसे कि मैं अपना यहाँ पे टीचर नेम खुद का डाला था, तो मैं अपना टीचर नेम से यहाँ पे इसे खोल लूंगा तो हमारा टीचर नेम से ये खुल जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे खुल चुका है। अगर आपका नहीं खुल रहा है तो आप ट्राई करो, अपना ध्यान लगाओ कि कौन सा टीचर नेम था। और अगर टीचर नेम पता ही नहीं है आपको तो इसके ऊपर मैंने बहुत सारा वीडियो बनाया है अपना चैनल पे, जा करके आप देख लेना। तो यहाँ पे मैं एक नया पासवर्ड अब सेट कर लेता हूँ। तो नया पासवर्ड सेट करने के लिए चलो हम कुछ भी रख लेते हैं यहाँ पर। सो यहाँ पे देख सकते हो प्राइवेसी पासवर्ड सक्सेसफुली रीसेट हो चुका है हमारा। अब हम यहाँ पे play store को फिर से ओपन करते हैं। अब यहाँ पे हमें प्राइवेसी पासवर्ड इसका लॉक पता है क्योंकि मैंने रीसेट कर दिया है, तो मैं वो लॉक को एक बार फिर से डाल देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने लॉक को डाला तो हमारा प्राइवेसी पासवर्ड यहाँ पे खुल चुका है और play store का जो लॉक लगा हुआ था वो भी खुल चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो आप भी जो है वो इस तरह से play store का भी लॉक खोल सकते हो प्राइवेसी पासवर्ड का।